jay mata di. Guru Ma को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और साथ ही घंटी के निशान को दबाएं। ज्ञानवर्धक वीडियोस को देखने के लिए हमसे जुड़े रहें।
jay mata di दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ और एक नए विषय के साथ। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे गोमती चक्र के बारे में। तो दोस्तों गोमती चक्र का नाम आप सबने सुना होगा। गोमती चक्र बहुत ही काम की चीज़ मानी जाती है दोस्तों। तो दोस्तों बात करेंगे इस विषय पर, पर उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और हम कनेक्ट रह सकें आने वाली वीडियोस के थ्रू। तो दोस्तों आइए बात करते हैं गोमती चक्र के कुछ ऐसे अनोखे उपाय बताऊंगी आज मैं आपको, जिसके करने से आपकी धन संबंधी समस्या और बहुत सी अनेकों समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, गोमती चक्र तंत्र शास्त्र से लेकर वास्तुशास्त्र सभी के लिए विशेष मायने रखता है। इसके बहुत सारे फ़ायदे बताए जाते हैं दोस्तों। तो आइए जानते हैं इसके कुछ चमत्कारी उपाय जो आपकी किस्मत बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, गोमती चक्र आपकी किस्मत बदल सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम गोमती चक्र की पहचान कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों इसकी त-, एक सतह जो होती है वो ऊपर की तरफ उठी होती है और दूसरी सतह जो होती है उस पे चक्र बना होता है। इन चक्रों को लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है दोस्तों। ऐसा माना जाता है कि जिस घर में गोमती चक्र होता है वहाँ लक्ष्मी माता स्वयं वास करती हैं। जी हाँ दोस्तों, लक्ष्मी जी समुद्र से निकली थी, उसी प्रकार ये समुद्र से ही पाए जाते हैं दोस्तों। इसमें इतनी शक्ति होती है कि ये लक्ष्मी जी को अपनी ओर आकर्षित करते हैं और आपके घर में लक्ष्मी जी का वास रहता है। तो दोस्तों अपने मंदिर में गोमती चक्र अवश्य रखें, इससे आपके घर में लक्ष्मी जी का वास बना रहेगा। तो दोस्तों आइए करते हैं कुछ उपाय गोमती चक्र के द्वारा जिससे आपकी सारी समस्याएं समाप्त हो सकती हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपके बच्चे को बार-बार नज़र लग जाती है और वह किसी बार-बार किसी चीज़ से डर जाता है, उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। आप, आपको व्यापार में हानि होती है उसके बारे में बात करेंगे। गोमती चक्र से ये सब ठीक किया जा सकता है दोस्तों। अगर आपके बच्चों को बार-बार नज़र लग जाती है तो आपको करना क्या है दोस्तों, किसी निर्जीव स्थान पे जाना है जहाँ कोई आता जाता ना हो, सुनसान जगह हो और आप वहाँ दोबारा ना जाए, ऐसी जगह पे जाना है। आपको तीन गोमती चक्र लेने हैं दोस्तों और उस स्थान पर जाके आपको वो चक्र अपनी मुट्ठी में लेके सात बार अपने ऊपर से घुमाने हैं और उसको अपने पीछे फेंक देना है, मुड़ के नहीं देखना है दोस्तों। इस क्रिया को अगर आप कर लेते हैं तो आपके बच्चे को या आपको कभी नज़र नहीं लगेगी दोस्तों। करके देखें, बहुत ही छोटा सा और सरल सा उपाय है। केवल तीन गोमती चक्रों से आपको नज़र से छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों, यदि आपको निरंतर आर्थिक हानि उठानी पड़ रही हो, महीने के पहले सोमवार को उपाय बताऊंगी जो करना है आपको। बार बार आपको आर्थिक हानि हो रही हो, परेशानियां चल रही हैं आपके जीवन में, तो उसके लिए आपको करना है, सोमवार को करना है। महीने का पहला सोमवार होना चाहिए, उसमें आपको ग्यारह अभिमंत्रित गोमती चक्र लेने हैं दोस्तों, उससे उपाय करना है। और दोस्तों करना क्या है आपको, गोमती चक्र लें, ग्यारह अभिमंत्रित होने चाहिए, हल्दी से तिलक करें और शंकर जी का ध्यान करें। उसके बाद शंकर जी की पूजा आराधना कर लें अच्छे से। उसके बाद उन्हें पीले कपड़े में बांध कर पूरे घर में घुमा लें अच्छे से, पूरे घर में आप उसे घुमाएं। उसके बाद बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से कुछ समय बाद ही आपको लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि छोटा बच्चा बहुत जल्द डर जाता है। कई बार होता है छोटे बच्चे बहुत ही छोटी-छोटी बातों से डर जाते हैं। उनके लिए एक उपाय बताऊंगी दोस्तों। यदि कोई बच्चा बहुत जल्द डर जाता है तो उसके लिए आपको करना क्या है, पहला मंगलवार होना चाहिए किसी भी महीने का। आपको एक गोमती चक्र लेना है, उस पर हनुमान जी के दाएं कंधे का सिंदूर लगाकर लेकर आना है दोस्तों, और उसे आप किसी ताबीज में जड़वा कर अपने बच्चे के गले में पहना देंगे तो बच्चे का डरना समाप्त हो जाएगा। आपका बच्चा डरेगा नहीं और निर्भय बना रहेगा दोस्तों। दोस्तों आपको यदि आपके व्यापार में नज़र लग जाती है, आपको ऐसा लगता है कि आपका कारोबार मंदा हो गया है, किसी की नज़र लग गई है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ग्यारह अभिमंत्रित गोमती चक्र लेने हैं और तीन नारियल ले लें। उनको पूजा पाठ करके अच्छे से पीले वस्त्र में बांध कर आपका जो भी मुख्य दरवा द्वार है, दरवाज़ा है, जो भी मुख्य गेट है, वहाँ लटका देने हैं दोस्तों। कभी किसी की नज़र नहीं लगेगी आपके व्यापार में, आपका व्यापार सकुशल चलता रहेगा। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी गोमती चक्र के बारे में। अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों मिलेंगे ऐसे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए jay mata di.